कि धरा बेच देंगे, गगन बेच देंगे, धरा बेच देंगे, गगन बेच देंगे, कली बेच देंगे, चमन बेच देंगे, अगर तुम ही यूँ ही सोते रहे तो ये फरजी रास्टवादी वतन बेच देंगे, वतन बेच देंगे मैं पूछना चाहता हूँ क्या इस सरकार के पास कॉल करने के लिए दो रुपए भी नहीं है अरे दो रुपए नहीं है तो हम लोगों से ले लो लेकिन कॉल कर लो किसानों को आप कहते हैं किसानों को ये बिल समझ में नहीं आया हम बड़े समझदार हैं आईए हम आपको किसानी बिल समझ आएंगे मानिवर इनकी समस्था ये नहीं कि किसानों को ये बिल समझ में नहीं आया इनकी समस्था ये है कि किसानों को ये बिल समझ में आ गया है और अब ये तीनों काला कानून वापस चाहते हैं किसान आप बड़े अकलमंद समझते हैं अपने आपको अरे किसान को इतना मूर्ख मत समझ ये भाजपा के लोगों वो बिगडायल बहल की नाक में नकेल डालते हैं आपकी सरकार के नाक में भी नकेल डाल देंगे चिंता मत कीजिए ये सरकार 130 करोन हिंदुस्तानियों की सरकार ने ये मानिवर ये सरकार उन चार पूझी पती लोगों की सरकार है जिन के लिए कानून बनाते हैं और जिन से चंदा लेकर ये लोग चुनाव लड़ने का काम करते हैं जो लाल किले पे लोग आये थे वो भारती जन्तापाटी के लोग थे जिन्होंने लाल किले पे हमला किया जिन्होंने लाल किले पर तिरंगे का अपमान किया और वो दीव सिद्धु जो भाजपा का नेता है उसकी फोटो भाजपान मंतरी के साथ है देश के ग्रिह मंतरी के सा भागती जंटा पार्टी को इसका जवाग देना चाहिए कि भाजपा के नेताओं ने लाल किले का अपमान क्यूं किया तिरंगे का अपमान दी गई इस देश में पिछले चाहत 76 दिनों से किसान आंदोलन पर है उनके उपर लाठियां चलाए गई आसू गैस के गोले छोड़ गए बुड़े किसानों की आँखे फोर दी गई कलकती ठंड में पानी की बाउचारे की गई उनको आतंक वादी कहा गया उनको गद्दार कहा गया उनको खालिस्तानी कहा गया मानिवर उनको अपमानित किया गया यहां तक की भारती जनता पार्टी के एक विधायक ने कहा ये किसान नहीं आतंक वादी हैं, इनको सूट कर देना चाहिए, और अगर डिली पुलिस नहीं कर पाती, तो मैं इनको जूतों से मारूंगा, जूतों से मारूंगा, ये भाजपा के लोग कह रहे हैं मानिवर, इस देश के अन्न दाता, जो आपको अनाच पैदा करके आपका पेट भरते हैं, आप उनको जूतों से मारने की बात करते हैं, 11 दौर की आप वारता कर चुके सारी की सारी वारता फेल, आप कहते हैं मैं एक फोन काल की दूरी पर हूँ, मैं पूछना चाहता हूँ क्या इस सरकार के पास काल करने के लिए दो रुपए भी नहीं हैं, अरे आप जाये गाजीपुर बॉर्डर पे वहाँ पे 97 साल के इलम सिंग आपको मिलेंगे उनके दो बेटे फाउज में हैं रो रो के कहते हैं मुझे इस उमर में उपर उग्रवादी कहा जा रहा है नकसलवादी कहा जा रहा है उनकी पीडा है मानिवर आप जाये टीकरी बॉर्डर पे आप जाये सिंगु बॉर्डर पे पीडा के साथ वो लोग कहते हैं सहीद आजम भगस सिंग के बंसजों को शहीद लाला लाजपत रार के बंसजों को जलिया वाला बाग कांड में शहादत देने वालों के बंसजों को आप खालिस्तानी कह रहे आकंकवादी कह रहे उनको अपमानित करने का काम कर रहे मैं आपसे कुछना चाहता हूँ क्या दुस्मनी है आपकी इन नडाताओं से चलिए सब कुछ कर लिया आपने अब तो कम से कम उनके उपर दया कीजिए और ये तीनों काला कानून वापस लेना ही पड़ेगा आपको लेना चाहिए अब आपने जुल्म की इंतहा कर दी है आप चले जाएए गाजी पूर बॉर्डर पे मानिवर कटीले तार बड़े बड़े कीले गार दी गई है 12-12 इंच की कीले सडकों पे गार दी गई है देखतर ऐसा लगता है कि दुस्मन देश की सेना आने वाली है ऐसी परिस्थितियां दो परिस्थितियों में जन्म लेती है मानिवर जब देश का सासक अपनी जन्ता से डरने लगता है तो ऐसी सीमाएं बेडियां बनवाता है या देश की जंता को सत्तू समझने लगता है तब ऐसी बेडियां लगवादी यह होला है मानिम आज इनके जुर्म के कारण हिंदुस्तान के महान किसान नेता बाबा महें शिंग टिकैत के बेटे राकेश टिकैत को रोना पड़ा और ये कहना पड़ा कि भाज़पा के लोग घेर कर हमें लाटियों से पीटना चायते ये आप करा रहे हैं ये आप करा रहे हैं आप डेमोक्रेसी की बात यहां पर करते हैं आप आजादी की बात यहां पर करते हैं कि राजदीव सरदेसाई जैसे वरिस्ट पत्रकार के उपर आपने मुकदमे दर्ज करके पत्रकारिता को भी दबाने और उसको कुचलने काताम किया हर तरफ जुलम हर तरफ F.I.R हर तरफ मुकदमे जो पानी पहुचा रहा है उस पे मुकदमा जो डीजल दे रहा है उस पे मुकदमा जो खाने का इंतजाम कर रहा है उस पे मुकदमा एन आई ये लगा दो सी बी आई लगा दो पुलिस लगा दो जाच लगा दो अरे वो आपके देश के नागरिक हैं आप कहते हैं किसानों को ये बिल समझ में नहीं आया हम बड़े समझदार हैं आईए हम आपको किसानी बिल समझ आएंगे मानिवर इनकी समस्या ये नहीं कि किसानों को ये बिल समझ में नहीं आया इनकी समस्या ये है कि किसानों को ये बिल समझ में आ गया है और अब ये तीनों काला कानून वापस चाहते हैं किसान आप बड़े अकलमंद समझते हैं अपने आपको अरे किसान को इतना मूर्ख मत समझी है भाजपा के लोगो वो बिगडायल बहल की नाप में नकेल डालते हैं आपकी सरकार के नाप में भी नकेल डाल देंगे चिंता मत की जिए मैं आज सुन रहा था मानने बादे मुझे बड़ा आश्यर हुआ सारी की सारी भारती जनता पार्टी की सांसर जितने भी नेता बोल रहे थे कह रहे हैं कांग्रेस पार्टी ने उन्नीस सो दो हजार उन्नीस के घोशना पत्र में इसको लिखा था ये बिल्तो कांग्रेस पास करना चाहती थी GST की बात करो ये बिल तो कांग्रेस करना चाहती थी हम इसलिए इसको कर रहे है लेकिन वो सांसर ये बता ना भूल गए कि जब ये बिल कांग्रेस लेकर आई थी तो उस समय स्वर्गी अरून जेटली जी ने और स्वर्गी सुस्मा स्वराज जी ने उस समय बिल का विरोज किया था और कांग्रेस ने अगर उन्नीस पे घोशना पत्र में इस बिल को सामिल किया था तो उनको तो पच्पन पे पहुँचा दिया आपने तो लागू कर दिया आपको पांच पे पहुचा देगे इस देश की जनता पांच पे पहुचा देगी इसलिए अगर आप कांग्रेस के सपनों को पूरा करने के लिए आए हैं तो जनता को भ्रमित मत कीजिए अपनी पार्टी का नाम बदल कर भारती जनता पार्टी से कांग्रेस पार्टी कर लीजिए कांग्रेस A हो जाए कांग्रेस B हो जाए जनता प्रचार करें आप लोग समझें आप क्या कहना चाहते है जनता तै कर लेगी मानिवर इस बिल में क्या-क्या लिखा है वो बातें आपको बता के और थोड़ी बाते कहके अपनी बात खत्म करूँगा असीमित भंडारन की छूट दी गई है इन बिलों में और वो क्यों दी गई है दो साल से अडानी का 100 एकर जमीन का लेंड यूज चेंज करने की अप्लीकेशन हर्याना सरकार के पास पेंडिंग थी लेकिन 7 माई को जब पूरे देश में लॉकडाउन लगा था उस समय उस लेंड यूज को चेंज करके 100 एकर जमीन पर अडानी को भंडारन कोल्ड स्टोरेज बनाने की छूट दी गई और 5 जून को आडिनेंस के जड़िये असीमित भंडारन और कोल्ड स्टोरेज बनाने की छूट दी तो एबिल किसाने के किसानों के लिए नहीं लगा गया है अपने चार पूजी पती मित्रों के लिए ये सरकार ये काला कानून लेकर आई है उन्हीं को फाइदा पहुचाने के लिए काला कानून लेकर आया गया है उन्हीं के लाप पहुचाने के लिए काला कानून ये सरकार 130 करोन हिंदुस्तानियों की सरकार ने ये मानिवर ये सरकार उन चार पूंजी पती लोगों की सरकार है जिन के लिए कानून बनाते हैं और जिन से चंदा लेकर ये लोग चुनाव लड़ने का काम करते हैं ये उनके लिए बनाई गी ये मान्वर मान्वर इस सरकार में कहा गया दिल्ली के मुख्यमंत्री के बारे में के किसानों का साथ दे रहें किसानों का साथ दे रहें मैं पूरी जिम्मेदारी के साथ कहना चाहता है उस्तादन के अंदर दिल्ली के मुख्यमंत्री अर्विंद केजरिवाल आम आदमी पार्टी किसानों का साथ बे रही थी देती रहेगी और आप ने हमसे नव स्टेडियम मांगा जेल बनाने के लिए केजरिवाल दी ने इंकार किया हम वहाँ पानी का इंतजाम कर रहे हैं आप पानी का इंतजाम रोक रहे हैं हम वहाँ साउचाले का इंतजाम कर रहे हैं आप वहाँ साउचाले का इंतजाम रोक रहे हैं आप वहाँ पर लोगों को पानी खाना साउचाले इस तक पर प्रतिबंद लगाना चाहते हैं इंटरनेट वो दुस्मन डेस के नागरी खेक्या उनके साथ इस तरह का बेवार आप गर रहे हैं एक माहौल बनाया गया 26 जन्वरी को लाल किले पे हमला लाल किले पे हमला साथ रूट पे किसान ट्रेक्टर रहली लेके निकला मानवर तिरंगा रहली लेके निकला और साथ रूट पर कहीं किसान ने कोई उपद्रों नहीं किया कोई हिंसा नहीं की जो लाल किले पे लोग आये थे वो भारती जन्ता पाटी के लोग थे स्ञाइब... सबको समय दिया मुझे भी समय दिए नोनोनो, डस मिनिट दिए सर, मानिवर, मानिवर, दीव सिद्धू, भाजपा का नेता वो फरार है, जिसने लाल किले पे हमला किया, जिसने तिरंगे का अपमान किया, अपनी घिनोनी राजनीती के चक्कर में, ये लोग कहां तक जा सकते हैं, इसका सच है, ये जो सामने आया है, आप MSP देने की बात कहत हैं ये, मैं उत्तर प्रदेश की खबर बता रहा हूँ, दस धान के क्राय केंदरों पर दस अधिकारियों के खिलाफ FIR हुई, क्योंकि क्राय केंदर में, खारीद में, MSP में गड़बरी की गई, इसी तरीके से, एक रुपए किलो गोभी भी भी करही थी, तो किसान ने अप रुपी में खरीद हुई है, वो भूतों की खरीद हुई है, किसान का पता नहीं नामदर्ज करके खरीद हो गई, चार साल में, डन्ना किसानों पे मात्र दस रुपए इन्होंने बढ़ाया है, उत्तर देश के अंदर, मात्र दस रुपए मानिवर, तो इसलिए, ना आप MSP देना चाहते हो, ना किसान को उसके फुचल का दाम देना चाहते हो, ACीमित भंडारन की छूट दे कर, आपने पूंजी पती मित्रों को ये सुविधा दे दी, कि ससते में किसान से अनाच खरी देंगे, ससते में पिसान से सब्जिया खरी देंगे, उसका बड़े-बड़े स नमा-खोरी को, काना वाजारी को, इस बिल के माद्धिन से लीगलाइज़् करने का, वैधता प्रदान करने का काम किया है, this extraordinarily, महिंगाई बढ़ाने का काम किया है, उसका रास्ता आपने खुला है, इसलिए भी ये बिल, तीनों का तीनों काना बिल वापश लिया जाना अंत में बजट आपने पेस चिया मननुर मस्ट खतम करके अपनी बात को खतम करूंगा उनी बातों को पिलिस प्लिस कंप्लूब इंगे गगन बेच देंगे धरा बेच देंगे गगन बेच देंगे कली बेच देंगे चमन बेच देंगे अगर तुम ही यूँ ही सोते रहे तो ये फरजी रास्टवादी वतन बेच देंगे धन्य बाद माना Thank you तो प्रजी रास्तवादी वतन बेच देंगे मैं पूछना चाहता हूँ क्या इस सरकार के पास कॉल करने के लिए दो रूपए भी नहीं है अरे दो रूपए नहीं है तो हम लोगों से ले लो लेकिन कॉल कर लो किसानों को आप कहते हैं किसानों को ये बिल समझ में नहीं आया हम बड़े समझदार हैं आईए हम आपको किसानी बिल समझ आएंगे मानिवर इनकी समस्या ये नहीं कि किसानों को ये बिल समझ में नहीं आया इनकी समस्या ये है कि किसानों को ये बिल समझ में आ गया है और अब ये तीनो काला कानून वापस चाहते हैं आप बड़े अकलमंदे समझते हैं अपने आपको अरे किसान को इतना मूर्ख मत समझ ये भाजपा के लोगों वो बिगडायल बहल की नाक में नकेल डालते हैं आपकी सरकार के नाक में भी नकेल डाल देंगे चिंता मत की जिए ये सरकार 130 करून हिंदुस्तानियों की सरकार ने ये मानिवर ये सरकार उन चार पूझी पती लोगों की सरकार है जिन के लिए कानून बनाते हैं और जिन से चंदा लेकर ये लोग चुनाव लड़ने का काम करते हैं जो लाल किले पे लोग आये थे वो भारती जनतापाटी के लोग थे जिन्हों ने लाल किले पे हमला किया जिन्हों ने लाल किले पर तिरंगे का अपमान किया और वो दीव सिद्धु जो भाजपा का नेता है उसकी फोटो भाजपान मंतरी के साथ है देश के क्रिह मंतरी के सा भागती जंता पार्टी को इसका जवाग देना चाहिए कि भाजबा के नेताओं ने लाल किले का अपमान क्यूं किया तिरंगे का अपमान क्यूं कि इस देश में पिछले चाहत चेटर दिनों से किसान आंदोलन पर है उनके उपर लाठियां चलाए गई आसू गैस के गोले छ भी आ गया यहां तक कि भारती जनता पार्टी के एक विधायक ने कहा यह किसान नहीं आतंक वादी हैं इनको सूट कर देना चाहिए और अगर डिल्ली पुलिस नहीं कर पाती तो मैं इनको जूतों से मारूंगा जूतों से मारूंगा यह भाजबा के लोग कह रहे हैं पर हूँ मैं पूछना चाहता हूँ क्या इस सरकार के पास कॉल करने के लिए दो रुपए भी नहीं है अरे दो रुपए नहीं है तो हम लोगों से ले लो लेकिन कॉल कर लो किसानों को कॉल कर लो किसानों को उनकी पीडा चरम पर पहुंच चुकी है मानिवर 165 किसानों ने की पीडा है मानुवर आप जाए टीक डी बौडर पर आप जाए सींगु बॉड़र पर पीडा के साथ वो लोग कहते हैं सहीद ए आजम भगस संह के बंसजों को जालिया वाग काणद में शहाद़ देने लोके बंसेजों को आप खालिस्तानी कह रहे हैं आकंकवादी कह रहे हैं उनको अपमानित करने का काम कर रहे हैं मैं आपसे पूछना चाहता हूं क्या दुस्मनी है आपकी इन नदाताओं से चलिए सब कुछ कर लिया आपने अब तो कम से कम उनके उपर दया कीजिए और ये तीनों काला कानून वापस लेना ही पड़ेगा आपको लेना चाहिए अब आपने जुल्म की इंतहा कर दी हैं आप चले जायए गाजी पूर बॉर्डर पे मानिवर कटीले तार बड़े-बड़े कीले गार दी गई हैं बारा-बारा इंच की कीले सड़कों पे गार दी गई है कि दुस्मन देश की सेना आने वाली है ऐसी प्रिस्थितियां दो प्रिस्थितियों में जन्म लेती है मानिवर जब देश का सासक अपनी जनता से डरने लगता है तो ऐसी सीमाएं बेड़ियां बनवाता है या देश सिंग टिकायत के बेटे राकेस टिकायत को रोना पड़ा और ये कहना पड़ा कि भाजपा के लोग घेर कर हमें लाटियों से पीटना चाहते हैं ये आप करा रहे हैं ये आप करा रहे हैं आप डेमोक्रेसी की बात यहां पर करते हैं आप आजादी की बात यहां पर करते हैं आ हर तरफ जुम, हर तरफ F.I.R., हर तरफ मुकदमे, जो पानी पहुंचा रहा उस पे मुकदमा, जो डीजल दे रहा उस पे मुकदमा, जो खाने का इंतजाम कर रहा उस पे मुकदमा, N.I.A. लगा दो, C.B.I. लगा दो, पुलिस लगा दो, जाच लगा दो, अरे वो आपके द समझ में आ गया है और अब ये तीनों काला कानून वापस चाहते हैं किसान आप बड़े अकलमंद समझते हैं अपने आपको अरे किसान को इतना मूर्ख मत समझ ये भाजपा के लोगों वो बिगड़ायल बहल की नाक में नकेल डालते हैं आपकी सरकार के नाक में भी नकेल डा 19 के घोषना पत्र में इसको लिखा था ये बिल तो कांग्रेस पास करना चाहती थी जी एस्टी की बात करो ये बिल तो कांग्रेस करना चाहती थी हम इसलिए इसको कर रहे हैं लेकिन वो सांसर ये बताना भूल गए कि जब ये बिल कांग्रेस लेकर आई थी तो उस समय स्व कर दिया आपको पांच पे पहुचा देगे इस देश की जनता पांच पे पहुचा देगी इसलिए आगर आप कांग्रेस के सपनों को पूरा करने के लिए आए हैं तो जनता को भ्रमित मत कीजिए अपनी पार्टी का नाम बदल कर भारती जनता पार्टी से कांग्रेस पार्ट ताके और थोड़ी बाते कहके अपनी बात खत्म करूंगा असीमित भंडारन की छूट दी गई ये इन विलों में और वो क्यों दी गई है दो साल से अडानी का 100 एकर जमीन का लेंड यूज चेंज करने की अप्लिकेशन हर्याना सरकार के पास पेंडिंग थी लेकिन 7 माई को जब पूरे देश में लॉक्डाउन लगा था उस समय उस लैंड यूज को चेंज करके 100 एकल जमीन पर अडानी को भंडारन कोल्ड स्टोरेज बनाने की छूट दी गई और पांच जुन को आउडिनेंस के जर्ये असीमित भंडारन कोल्ड स्टोरेजग बनाने की छूट दी तो अबिल किसाने के किसानों के लिए नहीं लागा गया है अपने चार पूंजी पती मित्रों के लिए ये सरकार ये काला कानून लेकर आई है उन्हीं को फाइदा पहुचाने के लिए काला कानून लेकर आया गया है उन्हीं के लाप पहुचाने के लिए काला कानून ये सरकार 130 करोन हिंदुस्तानियों की सरकार ने ये मानिवर ये सरकार उन चार पूंजी पती लोगों की सरकार है जिन के लिए कानून बनाते हैं और जिन से चंदा लेकर ये लोग चुनाव लड़ने का काम करते हैं ये उनके लिए बनाई गी ये मानिवर मानिवर इस सरकार में कहा गया दिल्ली के मुख्यमंत्री के बारे में कि किसानों का साथ दे रहें किसानों का साथ दे रहें मैं पूरी जिम्मेदारी के साथ कहना चाहता है उस्तादन के अंदर दिल्ली के मुख्यमंत्री अर्विंद केजरिवाल आम आदमी पार्टी किसानों का साथ बे रही थी देती रहेगी और आपने हमसे नव स्टेडियम मांगा जेल बनाने के लिए केजरिवाल दी ने इंकार किया हम वहाँ पानी का इंतजाम कर रहे हैं आप पानी का इंतजाम रोक रहे हैं हम वहाँ साउचाले का इंतजाम कर रहे हैं आप वहाँ साउचाले का इंतजाम रोक रहे हैं आप वहाँ पर लोगों को पानी खाना साउचाले इस तक पर प्रतिबंद लगाना चाहते हैं इंटरनेट वो दुस्मन डेस के नागरी कहे क्या उनके साथ इस तरह का बिवहार आप कर रहे हैं एक माहौल बनाया गया 26 जन्वरी को लाल किले पे हमला लाल किले पे हमला साथ रूट पे किसान ट्रैक्टर रहली लेके निकला मान क्या जिननौंने लाल क्ले पतिरंगे का अपमान किया और वो दीव सिद्धू जो भाध्पा का नेता है उसकी फोट करहां के साथ है देश के ग्रिम मंत्री के साथ है भाध्ती जन्तां पार्टी को इसका जवादर देना चाहिए है कि भाध्पा के नहिता उन्ने लाल किले मानवर, दीव सिद्धू, भाजपा का नेता वो फरार है जिसने लाल किले पे हमला किया जिसने तिरंगे का अपमान किया अपनी घिनोनी राजनीती के चक्कर में ये लोग कहां तक जा सकते हैं इसका सच है ये जो सामने आया है आप MSP देने की बात कहते हैं आप कहते हैं हम इस देश के किसान को MSP देंगे बड़ी अजीब बात है मानवर इस देश के किसान को MSP देने के नाम पर क्या कर रहा है ये मैं उत्तर प्रदेश की ख़बर बता रहा हूँ दस धान के क्राय केंदरों पर दस अधिकारियों के खिलाफ F.I.R. हुई क्योंकि क्राय के अंदर में खारीद में MSP में गड़बरी की गई इसी तरीके से एक रुपए किलो गोभी भी कर रही थी तो किसान ने अपनी गोभी पे ट्रेक्टर चला दिया उत्तर प्रदेश की ख़बर बएली के अंदर उत्तर प्रदेश में तीन करोण की धान खरीद ho गई काजू पे किसान का पता तक नहीं है तो डिरेक अबरायन साथ जो यूपी में खरीद हुई है वो भूतों की खरीद हुई है किसान का पता नहीं नामदर्ज करके खरीद हो गई चार साल में डन्ना किसानों पे मात्र दस रुपए इन्होंने बढ़ाया है उत्तरकदेश के अंदर मात्र दस रुपए मानिवर तो इसलिए ना आप MSP देना चाहते हो ना किसान को उसके फसल का दाम देना चाहते हो असीमित भंडारन की छूट दे कर आपने पूझी पती मित्रों को ये सुविधा दे दी कि सस्ते में किसान से अनाच खरी देंगे सस्ते में किसान से फल खरी देंगे सस्ते में किसान से सब्जियां खरी देंगे उसका बले-बले स्टोरेज में भंडारन करेंगे जमाखोरी करेंगे और जब बजार में फल, सब्जियों की कमी हो जाएंगी अनाज की कमी हो जाएंगी तो महंगे अगामों में जंता को बेचेंगे यानि आपने महंग़ाई को जमाखोरी को, काला बाजारी को इस बिल के माध्यम से legalize करने का वैधता प्रदान करने का काम किया है इस देश में महंगाई बढ़ाने का काम किया है उसका रास्ता आपने खोला है इसलिए भी ये बिल तीनों का तीनों काला बिल वापस लिया जाना चाहिए थैंक यू अंत में बजट आपने पेस किया या मनोर बस खतम करके अपनी बात को खतम करूँगा भारें पेस किया उप्र imaging बजट के उपर और खरीद के उपर मैं लॉस्ट में जूट इनका बजट है चंद लाइनों में उसको कह कि अपनी बात को खतम करूँगा की धरा बेच देंगे गगन बेच देंगे धरा बेच देंगे गगन बेच देंगे कली बेच देंगे चमन बेच देंगे अगर तुम ही यूँ ही सोते रहे तो ये फरजी रास्टवादी वतन बेच देंगे धन्यबाद मौना थैंक यू जाल करने के लिए 2 रुपहे नहीं है है कि और बड़े समझदार आई ये हम अपको किसानी विम समझ आएंगे मनिवर इनकी समस्या ये नहीं कि किसानों को यह बिल समझ में नहीं आगया और और अब तीनों काला कानून वाकम है किसान अप बड़े अकल मंद समझतें आप्ने आपको अरे किसान को इतना मूर्ख मत समझ यह भाजपा के लोगों व भीदैल बहल की नाक में नकेल डालते हैं, आपकी सरकार के नाक में भी नकेल डाल देंगे, चिंता मत कीजिए, ये सरकार, 130 करोन हिंदुस्तानियों की सरकार ने ये मानिवर, ये सरकार, उन चार पूझी पती, लोगों की सरकार है, जिन के लिए कानून बनाते हैं, और जिन से चंदा लेकर ये लोग चुनाव लडने का काम करते हैं जो लाल क्ले पे लोग आये थे वो भारती जनता पार्टी के लोग थे जिन्हों ने लाल क्ले पर तिरंगे का अपमान किया और वो दीव सिद्धु जो भाजपा का नेता है उसकी फोटो अधान मंत्री के साथ है देश के क्रिह मंत्री के साथ है भारती जनता पार्टी को इसका जवाग देना चाहिए कि भाजपा के नेताओं ने लाल क्ले का अपमान क्यूं किया तिरंगे का अपमान क्यूं किया पिछले चाहत चेटर दिनों से किसान आंदोलन पर है उनके उपर लाठियां चलाई गई आसू गैस के गोले छोड़े गए बुड़े किसानों की आँखे फोर दी गई कलकती ठंड में पानी की बाउचारे की गई उनको आतंक वादी कहा गया उनको गद्दार कहा गया उनको खालिस्तानी कहा गया मानिवर उनको अपमानित किया यहां तक कि भारती जनता पार्टी के एक विधा उस देस किया नही नहीं जाता जो आपको अनाच पैदा करके आपका टेट बनते हैं आप उनको जूतों से मारने की बात करते हैं 11 दूर आप वारता कर चुके सारी की सारी वारता फेल आप एक फोन काल की दूरी – त्यू को काल करनो किसानों को उनकी पीडा चरम पर पहुंचुकी है मानवर 165 किसानों ने अब तक अपनी शहादत दी है आप जाए गाजीपुर बॉर्डर पे वहाँ पे 97 साल के इलम सिंग आपको मिलेंगे उनके दो बेते फाउज में हैं रो रो के कहते हैं मुझे इस उमर में आप जाए सिंगु बॉर्डर पे बीडा के साथ वो लोग कहते हैं सहीद आजम भगस सिंग के बंसजों को शहीद लाला लाजपत रार के बंसजों को जल्या वाला बाग कांड़ में शहादत देने वालों के बंसजों को आप खालिस्तानी कह रहें आगंकवादी कह रहें उ आपसे कुछना चाहता हूँ क्या दुस्मनी है आपकी इन नदाताओं से चलिए सब कुछ कर लिया आपने अब तो कम से कम उनके उपर दया कीजिए और ये तीनों काला कानून वापस लेना ही पड़ेगा आपको लेना चाहिए अब आपने जुल्म की इंतहा कर दी है आप चल ऐसा लगता है कि दुस्मन देश की सेना आने वाली है ऐसी परिस्थितियां दो परिस्थितियों में जन्म लेती है मानिवर जब देश का सासक अपनी जनता से डरने लगता है तो ऐसी सीमाएं बेडियां बनवाता है या देश की जनता को सत्तु समझने लगता है तब ऐसी बेड़ियां लगवादी ये हो रहा है मानुवार आज इनके जुर्म के कारण हिंदुस्तान के महान किसान नेता बाबा महें सिंग टिकैट के बेटे राकेस टिकैट को रोना पड़ा और ये कहना पड़ा कि भाजपा के लोग घेर कर हमें लाटियों से पीटना चाहते हैं ये से वरिष्ट पत्रकार के उपर आपने मुकदमे बर्ज करके पत्रकारिता को भी दबाने और उसको कुचलने का ताम किया हर तरफ जुल्म हर तरफ F.I.R हर तरफ मुकदमे जो पानी पहुचा रहा है उस पे मुकदमा जो डीजल दे रहा है उस पे मुकदमा जो खाने का इं समझ आएंगे मानिवर इनकी समस्था ये नहीं कि किसानों को ये बिल समझ में नहीं आया इनकी समस्था ये है कि किसानों को ये बिल समझ में आ गया है और अब ये तीनों काला कानून वाफस चाहते हैं किसान आप बड़े अकलमंद समझते हैं अपने आपको अरे किसान को इतना मूर्ख मत समझे है भाजपा के लोगों वो बिगड़ायल बहल की नाक में नकेल डालते हैं आपकी सरकार के नाक में भी नकेल डाल देंगे चिंता मत कीजिए मैं आज सुन रहा था मानने वाजपा मुझे बड़ा आश्चर हुआ सारी की सारी भारती जंता पार्टी की सांसर जितने भी नेता बोल रहे थे कह रहे हैं कांगरेस पार्टी ने उननीस सो दो हजार ननीस के घोषना पत्र में इसको लिखा था ये बिल तो कांगरेस पास करना चाहती थी जी एस्टी की बात करो ये बिल तो कांगरेस करना चाहती थी हम इसलिए इसको कर रहे है लेकिन वो सांसर ये बताना भूल गए कि जब ये बिल कांगरेस लेकर आई थी तो उस समय स्वरगी एरून जेटली जी ने और स्वर्गी सुस्मा स्वराज्जी ने उस समय बिल का विरोध किया था और कांग्रेस ने अगर 19 के घोशना पत्र में इस बिल को सामिल किया था तो उनको तो पच्पन पे पहुँचा दिया आपने तो लागू कर दिया आपको पांच पे पहुचा देगे, इस देश की जनता पांच पे पहुचा देगी, इसलिए अगर आप कांग्रेस के सपनों को पूरा करने के लिए आए हैं, तो जनता को भ्रमित मत कीजिए, अपनी पार्टी का नाम बदल कर भारती जनता पार्टी से कांग्रेस पार्टी कर करूंगा असीमित भंडारन की छूट दी गई है इन विलों में और वो क्यों दी गई है दो साल से अडामी का सो एकर जमीन का लेंड यूज चेंज करने की अप्लिकेशन हर्याना सरकार के पास पेंडिंग थी लेकिन साथ माई को जब पूरे